मेनपुरी सीट को समाजवादियों का गढ़ माना जाता है बिजेपी यहाँ अपना पर्चम लहराने के लिए एड़ी चोटी का जोर लगा रही है योगी सरकार में मंत्री जैवीर सिंग को समाजवादी पार्टी प्रत्याशी डिम्पल यादव के सामने उतारा गया है एक मात्र सीट है जिस पर पिछले तीन दशक तक किसी लहर का कोई असर नहीं रहा और सपा हमेशा जीत दर्ज कराती आई है इस बार यहाँ मोदी की गारंटी और मुलायम सिंग यादव की विरासत के बीच मुकाबला हो रहा है मेनपुरी उन पाँच सीटों में से एक है जिने सपा ने दो हजार उनीस के लोकसबत चुनाव में जीता था साल 2022 में सपा संस्थापक मुलायम सिंग यादव के निधन के बाद उनकी बहु डिमपल यादव ने उपचुनाव में ये सीट जीती थी इस सीट पर अपनी उमीदवारी जारी रखने के लिए कड़ी मेहनत कर रही डिमपल यादव को मुलाइम सिंग यादव द्वारा किये गए कारियों से उमीदे हैं साथ ही वो चुनावी सभाव में लोगों को ये भी याद दिला रही हैं उनका एक मातर उदेश्य मुलाइम सिंग यादव के पदचिनों पर चल कर उनकी विरासत को आगे बढ़ाना है मेनपुरी से नामांकन दाखिल करते समय यादव परिवार की एकता भी देखने को मिली इस दौरान सपा अध्यक्ष अखिलेश यादव के अलावा उनके चाचा रामकुपाल यादव और शिवपाल यादव भी मौजूद रहे दिमपल यादव की बेटी अधिती यादव भी इस चुनाव में अपनी मा के साथ कंदे से कंधा मिला कर चल रही है और अपनी मा के लिए प्रचार कर रही है बीजेपी लोगसभा उप्चुनाव में दिंपल यादव की जीत का श्रै मुलाइम सिंग यादव के निधन के कारण उपजी सहनुभूती को जाता है हाला कि बीजेपी इस बार सपा के बेहत मजबूत किले को फथा करने की कोशिश में है बीजेपी ने इस बार उत्तरप्रदेश के परियटन मंत्री मेंपुरी सदर सीट से विधायक जैवीर सिंग को मैदान में उतारा है जैवीर सिंग से ही डिंपल यादव का सीधा मुकाबला है केंद्रे ग्रह मंत्री अमिच शाह ने एक चुनावी रैली में लोगों से जैवीर सिंग को जितानी की अपील की थी केंद्रे ग्रह मंत्री की अपील का लोगों पर कितना असर पड़ता है ये तो चार चून को ही पता चलेगा मेनपुरी संसदे छेतर में पांच विधानसबा छेतर मेनपुरी सदर, भोगाओ, किष्णी, करहल और जस्वंत नगर है साल 2022 के विधानसबा चुनाव में समाजवादी पार्टी ने करहल, किष्णी और जस्वंत नगर सीटे जीती थी जबकि भाजपा ने मेनपुरी सदर और भौगाउं सीट जीती थी यादव परिवार कई बार अंदर ही अंदर कल है के कारण भी अपना अस्तित्व खत्रे में डाल रहा था लेकिन अब यादव परिवार एक जुट है और इस बार सिती अलग है मेनपुरी में लोकसभा के तीसरे चरन यानी आगामी साथ मई को मतदान होना है